Hello friends, welcome to Nums recipe. आज हम बनाएँगे बालूशाही, जो बहुत ही फ़ेमस और बहुत इजी डिश है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आ, मैंने लिया है दो बॉल मैदा, एक कप घी, पिस्ता और इलायची पाउडर, पानी और दो कप शुगर और बेकिंग पाउडर। तो हम मिक्स करेंगे इसमें बेकिंग सोडा और इसमें हम डालेंगे घी, एक कप घी। आप इसी कप से मेज़र कर सकते हैं तीन कप मैदा। तो थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और हमको आटे की तरह इसको गूंथना नहीं है, हम कुछ इसको मिक्स करेंगे। तो फिर आप देखते जाइए। देखिए इस तरह से हम इसको गूँथेंगे। इसको एकदम आटे की तरह बहुत मिक्स नहीं करना है। इसको इस तरह से गूँथने का रीज़न ये है कि जब ये बालूशाही बनेगा तो वो एक लेयर में रहेगा। तो इस तरह से हम इसको गूँथेंगे। ये देखिए इसको थोड़ा सा हाथ की सहायता से हम इस तरह से प्रेस करेंगे और नाइफ़ के थ्रू इसको कट कर लेंगे और एक दूसरे को इस तरह से हम मिलाएँगे ताकि इसमें लेयर बनते जाए। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसमें लेयर बनना स्टार्ट हो गया है, बन गया है। तो इसी तरह से आप इसको गूँथ लीजिए। इसका राउंड बना करके इसको बराबर भागों में हम बांट लेंगे। इसका देखिए हम इसको इस तरह से पीसेस में कट कर लेंगे और इसका जैसे रोटी के लिए हम छोटा-छोटा नींबू के साइज़ का बॉल बनाते हैं वैसे ही। ये देखिए हम इसको हल्के हाथों से इस तरह से हम इसको गोल करेंगे और बीच में एक होल डाल देंगे दोनों उंगली उंगलियों की सहायता से। ये तैयार हो गया है। इसी तरह से देखिए सारा बालूशाही हमने तैयार कर लिया है। अभी हम चाशनी बनाएँगे। चाशनी हमको सिर्फ एक तार का बनाना है, हमको ज़्यादा नहीं बनाना है। तो दो कप अगर आपने शक्कर लिया है तो एक कप आपको पानी लेना है।
तो इस तरह से आप चाशनी बनाएँगे। चाशनी मैं ज़्यादा नहीं बना रही हूँ क्योंकि बालूशाही ज़्यादा नहीं है तो मैं उसी के बराबर ही बना रही हूँ ताकि चाशनी बचे तो फिर वो वेस्ट मत हो। इलायची मैंने पीसा नहीं है, मैं उसको साबुत ही डाल रही हूँ ताकि उसका फ्लेवर आ जाए, मिक्स ना हो। ये हम फ्राई करेंगे। फ्राई हम मीडियम लो फ्लेम पे ही करेंगे ताकि वो अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए, पक जाए। गोल्डन ब्राउन होने तक आपको फ्राई करना है। ये देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है ये। चाशनी में हम इसको पाँच से दस मिनट तक हम रखेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से चाशनी मिक्स हो जाए। तो ये देखिए सारा बालूशाही तैयार हो गया है। आप भी बनाइए और अपने व्यू, अपने कमेंट कमेंट बॉक्स पे डालिए। And thanks for watching my video. Bye and please subscribe my video.